फ्रेंड्स, अभी एक पिछला वीडियो मैंने बताया था कि business का ऑटोमेशन सिस्टम हम कैसे डेवलप करते हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वो वीडियो नहीं देखा तो उसको ज़रूर क्लिक करके आप देख लें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जब आप अपने business को ऑटोमेशन पर लेकर जाएंगे ना, तो बहुत इंपॉर्टेंट तीन महत्वपूर्ण बातें आपके साथ निकल के आने वाली हैं। Number one, ask question from staff. अभी क्या रहता है, अगर आपका business ऑटोमेशन पे नहीं है तो आप हमेशा अपने स्टाफ से ही प्रश्न करते रहते हैं, हाँ भाई सेल क्यों नहीं आई, कितनी सेल हुई है, कैसे फॉलो अप कर रहे हो। आप इस पर हमेशा फोकस करते रहते हैं जब तक आप ऑटोमेशन नहीं करते। इसके अलावा ऑलवेज प्रेजेंट इन business, आपको हमेशा अपने business में प्रेजेंट रहना पड़ता है। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि मैं हूँ तो काम होगा और मैं नहीं हूँ तो काम नहीं होगा। इसके अलावा आप जब अपने टारगेट को अचीव नहीं कर पाते, मतलब आप अपने sales वॉल्यूम को नहीं बढ़ा पाते, तो अपने स्टाफ से आर्ग्यूमेंट्स करने लग जाते हैं। लेकिन अगर आप अपने business को ऑटोमेशन पर लेकर जाते हैं तो इस ऑटोमेशन के सहारे आपको ज़रूरत नहीं है इनमें से किसी भी स्टेप को फॉलो करने की। No need to ask question from your staff, आपको अपने स्टाफ से कोई सवाल ही नहीं पूछना पड़ेगा। और no need to always be present in your business, आपको हमेशा अपने business में प्रेजेंट होने की भी ज़रूरत नहीं होगी। और इसकी वजह से no need to argue with your staff, आपको अपने स्टाफ से किसी तरह का आर्ग्यूमेंट भी नहीं करना पड़ेगा। ज़रूरत है business को ऑटोमेशन पर ले जाने की। और ऑटोमेशन से रिलेटेड एक वीडियो मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है, उसको आप ध्यान से देखिए, डिटेल दिया हुआ है कि किसी भी business को अगर ग्रोथ पर ले जाना है तो वहाँ पर सिस्टम प्रोसेस डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए क्या ज़रूरत है, आपका एक उद्देश्य होना चाहिए कि मुझे अपनी कंपनी को किस लेवल तक लेकर जाना है। उस उद्देश्य के बाद आप सारे प्रोसेस को डेवलप करेंगे कि उस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए, उसको हासिल करने के लिए मैंने कैसे प्रोसेस डिज़ाइन किया, sales का क्या प्रोसेस है, marketing का क्या प्रोसेस है, प्रमोशन का क्या प्रोसेस है, फॉलोअप का क्या प्रोसेस है। और यदि प्रोसेस को बनाने में, डेवलप करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है ना, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताओ कि किस तरह का प्रोसेस आप चाहते हैं, या आप हमारी टीम को कॉल करके भी अगली अपॉइंटमेंट के बारे में बात कर सकते हैं या ट्रेनिंग कोर्स के बारे में बात कर सकते हैं। प्रोसेस डेवलप होने के बाद उसको सिस्टम में इंप्लीमेंट करना, ताकि जो सिस्टम आपने डेवलप किया उससे वो लोग आपके प्रोसेस को प्रॉपर सिस्टम से चलाएं। क्योंकि कितना भी ऑटोमेशन हो, उनको मैनेज करने के लिए तो लोगों की ज़रूरत पड़ती है, और वही लोग जब आपके लिए काम करेंगे तो आपका काम होगा उनको प्रॉपरली मॉनिटर करना। अगर आपकी मॉनिटरिंग बेस्ट है तो आप वहाँ पर सही डायरेक्शन उनको दे पाएंगे, और यदि सही डायरेक्शन आप देते हैं तो आप अपने सभी गोल्स को आसानी से अचीव कर पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अगर आप अपने business में एक्चुअल ग्रोथ करना चाहते हैं। फाइन। अगली जो इंपॉर्टेंट बात है, आपने अपने business में ग्रोथ करनी है ना, तो ग्रोथ का केवल एक ही फार्मूला है कि सेल बढ़े। आज दुनिया की सारी की सारी कंपनीज केवल sales पर ही निर्भर हैं, मतलब कंपनी केवल तभी आगे बढ़ेगी जब आपके पास sales आने वाली है। और sales लाने के लिए आपने बहुत ज़्यादा marketing की, एडवर्टाइजमेंट किया, आपने marketing की सारी स्ट्रेटेजी लगाई। अगर marketing के बारे में समझना है तो एक वीडियो मेरा और है स्पेशल marketing के ऊपर, उसको ज़रूर देखें। marketing के बाद आपके पास जो पूरी ताकत लगाने के बाद, marketing के बाद जो सारी डिटेल आपके पास आई वो है नंबर ऑफ लीड्स।
फ्रेंड्स, यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, आपके पास जितनी लीड्स आई हैं आप उन लीड्स के रिसोर्सेज को पहचाने कि पहले वो लीड्स आई कहाँ से हैं। मतलब अगर वो लीड्स एडवर्टीजमेंट के थ्रू आई हैं तो आपको अपनी ऐसी स्ट्रेटजी डिज़ाइन करनी है जहाँ पर हम हमारी एडवर्टीजमेंट को और बढ़ा सकें। फाइन। आपकी लीड्स अगर वॉक-इन्स के थ्रू आई हैं, लोगों ने आपका एडवर्टीजमेंट देखा लेकिन आपकी शॉप पर, आपके शोरूम पर, आपके ऑफिस में, आपकी फैक्ट्री में, आपके business प्लेस पर लोगों ने विजिट किया, वॉक इन किया, वहाँ पर आए, आपके प्रोडक्ट को देखा, आपकी सर्विसेज के बारे में जाना, या आपके पास उन लीड से कॉल जनरेट हुई हैं। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि आपने एडवर्टीजमेंट दिया, वहाँ कोई कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, लोग आपको कॉल करके भी आपके business के बारे में जानते हैं, प्रोडक्ट के बारे में जानते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास जो कॉल्स आई हैं उसके बाद बहुत सारी जो लीड कन्वर्ट हो गई, जो sales हो गई, उनसे कितना हमें रिपीट ऑर्डर आया है, तो रिपीट ऑर्डर लाने के लिए भी हमें काम करना होगा। इसके साथ साथ जो रिपीट ऑर्डर आया उसने कितना नंबर ऑफ रेफरेंस हमें रेगुलर दिया है। तो यहाँ पर हमें देखना क्या है कि हमारी एडवर्टीजमेंट की स्ट्रेटेजी क्या है, किस तरह से हम नंबर ऑफ लीड्स को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा वॉक-इन्स लाने के लिए हमें किस तरह की प्रमोशनल एक्टिविटीज़ चलानी है जिससे हमारे पास शोरूम पर या ऑफिस में ज़्यादा से ज़्यादा वॉक-इन्स आएँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आके विजिट करना चाहें। फाइन। इसके अलावा नंबर ऑफ कॉल्स बढ़ाने के लिए भी हम marketing बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है इन सभी मेथड से आई हुई लीड्स का प्रॉपर रिकॉर्ड करना। अगर आप प्रॉपरली अपनी लीड्स को रिकॉर्ड रखते हैं तो ये रिकॉर्ड ही sales में कन्वर्ट होने वाला है। तो इंपॉर्टेंट क्या है, जो भी लीड्स आपके पास आए उनका प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन करें। बहुत सारे बिजनेसमैन को मैंने देखा है उन्हीं का नंबर डिपार्टमेंट में लगा होता है, उन्हीं का नंबर sales में लगा होता है, उन्हीं का नंबर प्रमोशन में होता है, उन्हीं का नंबर फॉलोअप के लिए होता है, हर चीज़ के लिए उन्हीं का नंबर लगा होता है। और जब लीड्स उनके पास आती हैं वो किसी और काम में एंगेज होते हैं, तो वहाँ पर इंफॉर्मेशन तो दे देते हैं लेकिन उस लीड को रिकॉर्ड नहीं करते। तो आपके पास प्रॉपर सीआरएम सॉफ्टवेयर होना चाहिए ताकि आप अपनी सारी लीड्स को वहाँ पर मेंटेन करें। और अगर सीआरएम नहीं है तो आप एक्सेल फाइल भी मेंटेन कर सकते हैं और वहाँ मेंशन कर दें कि ये जो लीड्स हैं वो एडवर्टीजमेंट के थ्रू आई, वॉक इन के थ्रू आई, कॉल्स के थ्रू आई, रिपीट ऑर्डर्स के थ्रू आई है या रेफरेंसेस के थ्रू आई है। तो ये तरीका है अपनी लीड्स को मैनेज करने का। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है, आपने बहुत अच्छी प्रमोशन कर ली, आपने बहुत अच्छी marketing कर ली, बहुत अधिक लीड जनरेट कर ली। अब लीड को सही तरीके से फॉलो करना और फॉलोअप की जो स्ट्रेटेजी है उसकी भी कई वीडियोस इस चैनल पर आपको मिल जाएंगी। फॉलोअप की स्ट्रेटेजी के बाद जो फाइनल रिजल्ट आता है ना, वो होता है कन्वर्जन, कन्वर्जन इनटू सेल, मतलब आपके पास sales आ गई। लेकिन अगर आप अपनी sales को ना ठीक तरीके से मेंटेन नहीं करेंगे या अपने क्लाइंट्स के साथ रिलेशन को और डेवलप नहीं करेंगे तो आपको रिपीट ऑर्डर आने वाला नहीं है या आपको रेफरल आने वाला नहीं है। और अगर आपने इनडायरेक्ट वे में कंज्यूमर की ज़रूरत को ठीक से ना समझ के उसको जितनी ज़रूरत है उससे कम की सेल की, तो वो भी आपके लिए नुकसान है। और बड़े-बड़े ब्रांड्स इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होते हैं कि जो क्लाइंट हमारे प्रोडक्ट को खरीदने के लिए तैयार है उसका कन्वर्जन का जो अमाउंट है, उसका जो एवरेज sales वॉल्यूम है वो कैसे बढ़ाया जाए। तो यहाँ इंपॉर्टेंट क्या है, सेल जो आपके पास आने वाली है या जो कन्वर्ट हुई है उसमें अप सेल के मेथड को लगाना। फ्रेंड, अप सेल का मतलब क्या है, बहुत सारी कंपनियां इस स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करती हैं। अप सेल का एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। मान लीजिए आप वोल्टास का एसी खरीदने गए हैं और आपने कहा कि भाई एसी खरीदने के लिए मेरा पैंतीस हज़ार रुपये का बजट है, मैं पैंतीस हज़ार रुपये खर्च करके वो एसी खरीदना चाहता हूँ। जब आप इस कंपनी के पास जाएंगे, वोल्टास के शोरूम पर जाएंगे, तो वहाँ पर वो आपको सबसे पहले पूछेगा सर क्या रिक्वायरमेंट है, आपने कहा एक एसी चाहिए और एसी किस, मतलब आपने बहुत सारे मॉडल्स देखे, तो वहाँ पर एक ही वेरिएंट के तीन डिफरेंट मॉडल आपको दिखाने वाला है कि सर ये बेसिक मॉडल है, ये एडवांस मॉडल है और ये प्रीमियम मॉडल है। जो बेसिक मॉडल है वो पैंतीस हज़ार रुपये का है। इसमें क्या फीचर है, ये थ्री स्टार रेटिंग है। इसमें क्या फीचर है, ये थ्री स्टार रेटिंग है। इसमें जो आपका इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है वो ज़्यादा होगा। मेरे पास एक एडवांस मॉडल भी है जहाँ पर सिर्फ थोड़ा सा प्राइस बढ़ेगा, मतलब पैंतीस हज़ार की जगह वो सैंतीस हज़ार रुपये का एसी आपको मिलने वाला है। वो फोर स्टार रेटिंग है और फोर स्टार रेटिंग के अलावा उसमें ऑटो सेंसर भी है और ऑटो सेंसर के अलावा उसमें एक फ़ीचर ये भी है कि आप उसको अपने मोबाइल फ़ोन से कंट्रोल कर सकते हैं। तो आपको लगता है कि ठीक है पैंतीस हज़ार का एसी सैंतीस हज़ार रुपये तो देने हैं, दो हज़ार रुपये तो एक्स्ट्रा है, ये तो बहुत बढ़िया है। लेकिन वो तुरंत अपसेल का अगला फार्मूला भी देखेगा कि क्लाइंट की बाइंग कैपेसिटी क्या है और वो चेक करने के बाद वो ऑफर करेगा कि सर मेरे पास फाइव स्टार रेटिंग का एसी है जो इन सबसे बेस्ट है, लेकिन ये थर्टी नाइन थाउजेंड का है। तो आपको लगेगा भाई सैंतीस हज़ार का तो मैं ले ही रहा हूँ, दो हज़ार रुपये तो बढ़ाने हैं, वो आपको थर्टी नाइन थाउजेंड का एसी सेल कर देगा। इसको बोलते हैं अपसेलिंग। हर कंपनी अपने एक ही तरह के प्रोडक्ट में डिफरेंट डिफरेंट वेरिएंट रखते हैं, जिसकी वजह से वो कंज्यूमर जो चीज़ लेने जाता है ना उससे अपग्रेडेड वर्जन ले लेता है। ये हर चीज़ में होता है। आप कैमरा लेने जाएं, आप मोबाइल फ़ोन लेने, आप मेमोरी कार्ड लेने जाएं, तो वो कहेगा सर मेरे पास एक वन जी बी का कार्ड है वो सोलह सौ रुपये का है, लेकिन अगर आप सिर्फ अट्ठारह सौ रुपये खर्च करते हैं तो आपको टू जी बी का कार्ड मिल जाएगा। मतलब यहाँ पर उसने आपको अप सेलिंग कर दी है ना। इसके साथ साथ वो कहता है कि सर वैसे तो कार्ड रीडर हज़ार रुपये का है, लेकिन अगर आप कार्ड रीडर भी लेते हैं तो पाँच सौ रुपये का कॉम्बो ऑफर है। तो यहाँ पर उसने अप सेलिंग कर दी, आपको बता दिया। इसके अलावा कहता है सर इससे चलो आप सिक्सटीन जी बी का कार्ड ले लीजिए, वो सिर्फ दो हज़ार का है। मतलब उसने आपकी बाइंग कैपेसिटी को जो सोलह सौ से शुरू हुई थी वो दो हज़ार तक ले जाएगा। इस मेथड को हम कहते हैं अप सेलिंग। अब आपको ये देखना है कि आपकी कंपनी में कौन सा ऐसा तरीका है जहां पर आप आसानी से अप सेलिंग कर सकते हैं। मतलब आपने कंज्यूमर की ज़रूरत को समझते हुए बेसिक मॉडल से एडवांस मॉडल तक बहुत सारे वेरिएंट निकाल दिए हैं। कार कंपनीज भी यही काम करती हैं, एप्पल कंपनी भी यही काम करती है कि ये अट्ठाईस जी बी है, ये दो सौ छप्पन जी बी है, ये पाँच सौ बारह जी बी है, ये वन टी बी है, ऐसे बहुत सारे वेरिएंट सेम प्रोडक्ट में निकालती है, जिसकी वजह से कंपनी आसानी से अप सेलिंग कर लेती है। तो ये एक पहला तरीका है अप सेलिंग करके अपने प्रोडक्ट को आसानी से कंज्यूमर तक पहुंचाना। सेकंड जो इंपॉर्टेंट मेथड कंपनी प्ले करती है वो है cross selling. Friends, up selling और क्रॉस सेलिंग में एक डिफरेंस है, और वो डिफरेंस क्या है कि अप Up selling का मतलब है कि सेम प्रोडक्ट में उसके अपग्रेड वर्जन को सेल कर देना। लेकिन क्रॉस सेलिंग क्या है? जहां पर आप एक प्रोडक्ट खरीदने जाते हैं, पहले वो अप सेलिंग के माध्यम से आपकी बाइंग कैपेसिटी के हिसाब से आपसे एडवांस प्रोडक्ट बेचता है, मतलब जितने का माल आप खरीदते रहे उससे ज़्यादा का माल बेचता है। साथ ही साथ वो आपकी बाइंग कैपेसिटी को समझते हुए तुरंत आपको ऑफर करता है कि सर मेरे पास इस प्रोडक्ट से किसे रिलेटेड और बेहतर प्रोडक्ट भी हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया कि आप एसी लेने गए, पैंतीस हज़ार रुपये का एसी आप खरीदने के लिए तैयार थे, अपना बजट बना के गए थे कि पैंतीस हज़ार का एसी खरीदूंगा। आपको लगा यार मैंने दो हज़ार रुपये और बढ़ा लिए, आपने सैंतीस हज़ार का एसी खरीदने के लिए आप रेडी हो गए। फिर आपने उनतालीस हज़ार का एसी खरीदने के लिए तैयार हो गए, जो फाइव स्टार रेटिंग है, ये फोर स्टार रेटिंग है, ये थ्री स्टार रेटिंग है। मतलब आपको अपग्रेड करके, आपको अपसेल करके माल सेल कर दिया। अब वो कहता है कि सर आपने इतना बढ़िया एसी तो खरीद लिया, लेकिन आपको इसके साथ में एक स्टेबलाइजर भी खरीदना होगा और इस स्टेबलाइजर की जो कीमत है वो चार हज़ार नौ सौ रुपये है। आपको पहले नहीं पता था कि ये मेरे यहाँ पर उनतालीस हज़ार और चार हज़ार नौ सौ, forty three thousand nine hundred खर्च होने वाले हैं। फाइन, आपको नहीं पता था इतने पैसे खर्च होने वाले हैं, लेकिन उसने क्रॉस सेलिंग करके एक और एक्स्ट्रा प्रोडक्ट आपको सेल कर दिया और साथ ही साथ आपको एक ऑफर और किया कि सर अभी तो इसकी वारंटी है वो टू ईयर है, लेकिन अगर आप सिर्फ पंद्रह सौ रुपये मुझे और देते हैं, सिर्फ पंद्रह सौ रुपये मुझे और देते हैं तो मैं आपकी two year plus extended warranty आपकी कर देता हूँ। तो आपका इसी कोई भी प्रॉब्लम करेगा तो दो साल आगे और आपके पास सर्विस लेने की पॉसिबिलिटी होगी। ये तरीका होता है कंपनीज़ का, ब्रांड्स का, जहाँ पर वो अप सेलिंग और क्रॉस सेलिंग के माध्यम से अपने प्रोडक्ट को और ज़्यादा, अपनी सेल को और ज़्यादा बढ़ा लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप अपनी कंपनी में केवल दस परसेंट अप सेलिंग करते हैं और केवल दस परसेंट क्रॉस सेलिंग करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका business सौ से एक सौ बीस पहुंच जाने वाला है। और जब एक सौ बीस पर आप दोबारा ये फार्मूला लगाने वाले हैं तो एक सौ बीस का फिर आप बीस परसेंट निकाल लीजिए, ऐसे आप कैलकुलेट करेंगे तो आने वाले एक साल में आपका business सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा बढ़ चुका होगा। तो ज़रूरत है sales की लीड जो कन्वर्ट हुई है उसको प्रॉपर अप सेलिंग करने की, क्रॉस सेलिंग करने की। अगर आपका क्रॉस सेलिंग बहुत बढ़िया है और आपकी आफ्टर सेल सर्विस बहुत बढ़िया है, आपका कस्टमर के साथ रिलेशन बहुत बढ़िया है, तो वो क्लाइंट आपको रिपीट ऑर्डर देने वाला है। अब उस व्यक्ति को, अब उसने अपने घर को और बढ़ाया, एक फ्लोर और बना लिया, वहाँ भी उसको एसी की रिक्वायरमेंट है और आपके बात करने का तरीका बढ़िया था, आपका प्रोडक्ट बढ़िया था और साथ ही साथ आपकी आफ्टर सेल सर्विस बहुत अच्छी थी। मतलब जितना आपने प्रॉमिस किया था उससे ज़्यादा बेस्ट आपने डिलीवर किया। आपको अपने कंज्यूमर को केवल उतना ही प्रॉमिस करना है जितना आप एक्चुअल डिलीवर कर सकते हो।
या उससे कुछ परसेंट कम ही प्रॉमिस करना है, ताकि जब आप अपनी डिलीवरी दें तो आपकी जो डिलीवरी का परसेंटेज है, सेटिस्फैक्शन का परसेंटेज है, वो कई गुना बेहतर हो। ठीक है, उसके बाद क्या होगा, जब आपने एक क्लाइंट को अच्छी सर्विसेज दी, अच्छे प्रॉमिस को फुलफिल किया, आफ्टर सेल सर्विस दी, तो आसानी से वो आपको रिपीट ऑर्डर देने वाला है। फाइन। अब वही कस्टमर जो आपसे पैंतीस हज़ार का एसी लेने आया था और उसने थर्टी नाइन थाउजेंड का एसी प्लस चार हज़ार पाँच सौ का स्टेबलाइज़र ले लिया। अब वो व्यक्ति जब नेक्स्ट टाइम आपके पास आपको रिपीट ऑर्डर देगा तो वो डायरेक्ट आपके उसी प्रोडक्ट को खरीदेगा जो प्रोडक्ट वो पहले खरीदने के लिए अपने बजट के हिसाब से तैयार नहीं था। इंटू थ्री, उसने कहा मेरी तीनों तीनों थ्री बेडरूम है, तीनों के तीनों बेडरूम में यही वाला एसी लगना है। फाइन। तो आपको जो रिपीट ऑर्डर आने वाला होता है वहाँ पर परसेंटेज यदि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक आप अपने एग्जिस्टिंग क्लाइंट को रिपीट ऑर्डर के लिए तैयार कर लेते हैं तो आपका business बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने वाला है। इसके बाद जब आपका क्लाइंट रिपीट ऑर्डर देने लगे या आपके प्रोडक्ट या सर्विस से सेटिस्फाई हो तो वो आपको रेफरेंसेस देता है, रेफरल्स देता है। और फ्रेंड्स, रेफरल में ना आपके सेल करने के अलावा, आपके प्रोडक्ट के अलावा सामने वाले व्यक्ति की विश्वसनीयता भी उस प्रोडक्ट में जुड़ जाती है। जैसे मैं आपसे एग्जांपल पूछूं ना, अच्छा मैं एक चालीस से पचास हज़ार का मोबाइल फ़ोन लेना चाहता हूं, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि मैं कौन सा मोबाइल लूं। आप में से बहुत सारे लोग जिस ब्रांड से या जिस मोबाइल फ़ोन से सेटिस्फाई हैं या इंस्पायर्ड हैं या आपको लगता है ये बेस्ट होगा, आप उसका रेफरेंस देना शुरू कर देंगे। लेकिन जो क्लाइंट आपका प्रोडक्ट एक्चुअल में यूज़ कर रहा है वो जो आपको रेफरेंस देगा वहां पर आपकी क्रेडिबिलिटी और मजबूत होगी। जितनी ज़्यादा मजबूत क्रेडिबिलिटी होगी उस व्यक्ति की, उतना ज़्यादा sales कन्वर्जन का फार्मूला आपका काम करेगा। ध्यान रखिए, आप जितनी भी हंड्रेड परसेंट लीड लेकर आते हैं उसमें सेकंड लेवल पर सेवेंटी सिक्स परसेंट रह जाती हैं जब आप फॉलोअप करते हैं। और फॉलोअप के बाद आगे जब हम और काम करते हैं उसमें हॉट, कोल्ड एंड वार्म अलग अलग लीड को आइडेंटिफाई करते हैं, तो वो लीड जो रह जाती है fifty eight percent, fifty eight percent के बाद उनमें से जो लोग अपना डिज़ायर शो करते हैं कि मुझे अपना प्रोडक्ट चाहिए वो उनतीस परसेंट होता है और फाइनली सेल आपके पास केवल बारह परसेंट अचीव होती है। तो यहाँ इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से हम sales के कन्वर्जन को बढ़ाएं, क्योंकि एक्चुअल सेल तभी grow होगी जब आप ये सारे स्टेप्स को फॉलो करेंगे। आपका यदि इन स्टेप्स से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है ना तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं, और कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि sales की आने वाली बेहतरीन वीडियो business में आपको ग्रोथ के लिए बहुत आगे बढ़ाने वाली है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr.Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।